हलो दोस्तों मेरे नाम है मनीश और आप देख रहे हमारा यूटूब चैनल स्री रामा गर्वत्ति और आप सभी को गंतंत्र दिवस की बहुत-बहुत सुबकामना है तो आज के इस नए टोपिक में मैं आपको बताऊंगा प्रिमिक्स पाउडर फार्मूलेशन के बारे में बहुत से लोग मैसेज किये थे कि आप प्रिमिक्स का फार्मूलेशन केल्कूलेशन आप बताईए करके तो आज इस वीडियो में मैं आपको यही चीज बताने वाला हूँ ये सामने मैंने कुछ पाउडर्स रख लिये हैं तो मैं सबसे पहले आपको चारकोल दिखाता हूँ ये चारकोल पाउडर है अगर आप प्रिमिक्स बनाना चाहते हैं तो आप अच्छी क्वालिटी का चारकोल लेजिए क्योंकि प्रिमिक्स में सबसे बड़ा चीज होता है चारकोल अगर चारकोल आपकी क्वालिटी अच्छी नहीं होगी तो प्रिमिक्स भी अच्छा तयार नहीं होगा इसलिए आप अच्छी क्वालिटी का चार्कॉल लीजिए ये मुझे लगबग लगबग ट्रांस्पोर्ट करके ग्यारा रुपए केजी के आसपास पड़ा था तो आपके एरिया में आप देख लीजिए कि क्या है सबके जगा क्या अलग-अलग चार्कॉल का रेट होता है उसके बाद ये मैं उडन पाउडर रखा हुआ हूँ जिसे सौडस भी बोलते हैं ये भी आपको मार्केट में अलग-अलग क्वालिटी में अलग-अलग रेट में आपको मिल जाएगा ये मुझे विथ ट्रांस्पोर्टिंग करके चौदे रुपए के आसपास मेरे को पड़ा ही है आप देख रहे हैं सौडस भी आप अच्छी क्वालिटी में ही ले क्योंकि जितना कोईला का जितना क्वालिटी आप रखोगे उतना ही सौडस में भी क्वालिटी की जरुरत पड़ती है प्रिमिक्स बनाने के लिए तो आप सौड़र्स्ट भी अच्छी क्वालिटी में ले पुरी बारिक है आप देख रहे हैं वीडियो में आपको दीख रहा होगा और एकदम फाइन देखे जाएट तो एकदम फाइन डिस्ट है ये तो अच्छी क्वालिटी में ये भी आप खर क्योंकि प्रिमिक्स में सबसे बड़ा रोल जोस पाउडर का ही होता है तो यह आपको मार्केट में भी असानी से मिल जाएगा यह लगबग लगबग इसका रेट 75 रूपीस केजी में आता है यह यह सामने रखा हुआ है मैंने जिगट और जिगट भी आप अच्छी तीका ही यूज करें मार्केट में यह आपको लगबग लगबग 35 रूपाय केजी से आपको स्टार्ट हो जाएगा अब इसके बाद में आपको इसका टोटल फॉर्मुलेशन आपको कितना-कितना मिक्स करना है पाउडर्स के बारे में मैंने आपको बता दिया है अब मैं इ यह केलकुलेटर मैंने स्टार्ट कर लिया और सबसे पहले आपको चार औल लेना है 100 केजी की अंडर मैं बताऊँगा कि आप अगर 100 केजी में अगर तैयार करते हैं प्रिमिक्स पाउडर्स तो इतना कितना परसेंटेज आपको लेना होगा तो सबसे पहले मैं चारकोल लेता हूं चारकोल आपको लगेगा 58 kg 58 kg आपको चारकोल देना है मतलब 58% चारकोल देना है आपको उसके बाद आप प्लस कीजिए 28% इसमें हम उडन पाउडर देंगे सौडस्ट क्योंकि 28% यह परफेक्ट है इसे आप कम मत करिए अगर आप प्रिमिक्स में उडन पाउडर अगर कम करोगे तो आपका प्रिमिक्स क्वालिटी कम हो जाएगा और बर्निंग में प्रॉब्लम हो सकता है और आपकी बत्ती वेटेड भी हो सकती है क्योंकि उडन पाउडर क्या हलका आता है हलका आने की वज़य से इसमें कॉंटिंग भी आपका अच्छा मिलेगा तो आप कोशिस कीजिए कि उडन पाउडर अच्छा ही डालें तो अच्छे क्वांटिटी में डालें क्योंकि यह बहुत जरूरी चीज है कई लोग पॉस्ट कम करने के चक्कर में उडन पाउडर कम कर देते हैं तो आपका इसमें नुक्सान हो सकता है तो 28% हमने उड पाउडर ले लिया है और उसके बाद आपको जोस पाउडर लेना है जोस पाउडर आपको डालना होगा 6 केजी के आसपास और उसके बाद आपको लेना है जिगट जिगट पाउडर आपको लेना है 8 केजी मतलब 8% आपका टोटल हो गया फार्मुलेशन 100 का एक बर और देख लिजी आप 58 केजी आपको चारकोल लेना है 28 kg लेना है आपको उडन पौडर और 6 kg लेना है आपको जोस पौडर और 8 kg लेना है आपको जीगट पौडर यह आपका टोटल हो गया 100 kg आप इसे परसेंट भी मान सकते हैं पौडर का मैंने कैलकुलेशन और परसेंटेज आपको बता दिया है अगर आप एक अच्छी क्वालेटी में प्रिमिक्स बनाना चाहते हैं तो जितने परसेंटेज में मैंने दिखाया हुआ है उसी परसेंटेज में आप बनाईए 100 kg प्रि तब तक के लिए हमारे चैनल में बने रहिए और लाइक कीजिए सेयर कीजिए और सस्क्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो मिलते हैं नए वीडियो में हुआ है